Hello friends, Bright Education Pathshala में आप सभी का स्वागत है। तो आइए क्लास को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले सभी लोग इंस्टाग्राम पे फॉलो करिएगा, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर ले सभी लोग, और जो भी मित्र व्हाट्सएप से जुड़ना चाहते हैं वो सभी लोग व्हाट्सएप से भी जुड़ जाइएगा, ठीक है। तो आइए पहला क्वेश्चन देखते हैं हमारा क्या था। पहला क्वेश्चन सभी को बताना है, अपना अपना राइट आंसर सभी लोग करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन दिया गया है कि निम्न में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द है उज्जवल, साप्ताहिक, कवित्री, प्रमाणिक। तो इसमें बताना है कि राइट आंसर हमारा क्या बन जाएगा, ठीक है। तो सभी को पता होगा कि राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा, उज्जवल, जो कि बार बार एग्जामों में पूछा जाता है, हर एक एग्जाम में ये क्वेश्चन निश्चित है आना, ठीक है। तो ए नंबर हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इससे पहले देखिए देख लीजिएगा कि साप्ताहिक जो दिया गया है तो शुद्ध वर्तनी क्या होती है, साप्ताहिक, ठीक है, साप्ताहिक होती है, ये हमारा शुद्ध हो जाएगा। कवित्री, ठीक है, कव धन कव इत्री, ठीक है, कवित्री हो जाएगा, ये हमारा शुद्ध वर्तनी बन जाएगा। प्रमाणिक नहीं प्रामाणिक, ठीक है, इसमें मात्रा लग जाएगी तब जाके ये हमारे शुद्ध वर्तनी वाले शब्द बन जाएंगे, ठीक है। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। सेकंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। देखिए सेकंड नंबर में पूछा गया है कि एक की वर्तनी शुद्ध है, आविष्कार, देवाऋषि, निशब्द, जमाता। तो सभी को बताना है कि राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा, आविष्कार, ठीक है, आविष्कार हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा। और जो इसमें दिया हुआ है देवार्षि, ये नहीं होता है, देव ऋषि होता है, ठीक है। तो जो ये इसमें मात्रा बीच में डंडे की लगी है ये इसको हटा दी जाएगी तब जाके हमारा शुद्ध हो जाएगा। अब देखिए नी शब्द, नी शब्द में विसर्ग लग जाएगा, ठीक है, नी के बाद क्या लगेगा, विसर्ग, तब जाके शुद्ध होगा। जमाता नहीं जामाता, ठीक है, तो यहाँ पे इसमें मात्रा लग जाएगी। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, थर्ड नंबर क्वेश्चन। देखिए थर्ड नंबर में पूछा गया है कि सर्वदा एक वचन रहने वाला शब्द कौन सा है, उस या फिर जनता, वधू, पिता। तो सभी को बताना है कि राइट आंसर इसमें क्या हो जाएगा। तो इससे पहले जो भी मित्र हमारे चैनल पे नए हैं वो सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, लाइक करेंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर भी करेंगे, ठीक है। देखिए थर्ड नंबर में बताइएगा सभी लोग राइट आंसर क्या हो जाएगा इसका। देखिए राइट आंसर इसमें हो जाएगा जनता, जो कि सर्वदा एक वचन रहने वाला शब्द है, ठीक है। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, फोर्थ नंबर क्वेश्चन। देखिए फोर्थ नंबर में पूछा गया है कि निम्न शब्द में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है, वाहन, वाहनारूढ़, सत्ताधीश, गंगा जल रेखांकित। तो इसमें हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, फोर नंबर का राइट आंसर हमारा हो जाएगा वाहनारूढ़, ठीक है, ए नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए जो वाहनारूढ़ शब्द में अधिकरण कारक का प्रयोग हुआ है, जैसे देखिए जैसे वाहन पर आरूढ़ मतलब सवार, ठीक है, इसका क्या बन जाएगा, वाहन वाहनारूढ़ का बन जाएगा वाहन पर आरूढ़, ठीक है, वाहन पर आरूढ़, आरूढ़ मतलब सवार, ठीक है। तो हमारा राइट आंसर ए नंबर इसका बन जाएगा। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। फाइव नंबर, फाइव नंबर में पूछा गया है कि निम्नलिखित में कौन सा विलोम त्रुटिपूर्ण है? उन्मुख का विमुख, अग्रज का अनुज, उन्नत का अवगत, आविर्भाव का तिरोभाव। तो हमारा इसमें राइट आंसर फाइव नंबर में क्या हो जाएगा? सी नंबर, जो कि त्रुटिपूर्ण है, ठीक है, जो कि कैसा है? त्रुटिपूर्ण है। तो सी नंबर का हमारा राइट आंसर हो जाएगा, क्या बन जाएगा? उन्नत का देखिए इसमें अवगत दिया गया है जो कि पूरी तरह से त्रुटिपूर्ण है, तो इसका जो सही विलोम क्या होता है? उन्नत का, उन्नत का सही विलोम होता है अवनत। क्या होता है? अवनत, ना कि अवगत, ठीक है, अवनत हो जाएगा हमारा सही विलोम। तो ये बातें आप सभी को ध्यान में रखना है, ठीक है। उन्नत का जो विलोम हमारा शुद्ध होता है वो अवनत होता है, बाकी जो ऑप्शन दिए हुए हैं वो आपके बिल्कुल ही शुद्ध माने गए हैं, ठीक है। उन्मुख का विमुख, अग्रज का अनुज, उन्नत का अवनत, आविर्भाव का तिरोभाव। राइट आंसर हमारा सी हो जाएगा। चलिएगा आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिक्स नंबर। देखिए सिक्स नंबर में पूछा गया है कि इनमें से कौन सा शब्द तत्सम नहीं है? क्षीर या फिर मयूर या फिर सफेद या फिर शीर्ष। तो इसका राइट आंसर सभी को बताना है, बहुत ही इजी क्वेश्चन है। क्या हो जाएगा? सफेद। सी नंबर हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अगर इसका हम तत्सम बनाएंगे तो क्या होता है? श्वेत, ठीक है, श्वेत सभी को पता होगा मोस्टली, ठीक है। अब क्षीर का जो तद्भव रूप होता है वो होता है खीर। क्या होता है? खीर होता है। मयूर का सभी को पता होगा मोर होता है, ठीक है, मयूर का होता है मोर। शीर्ष का होता है शीश। ये सारे आपके तद्भव रूप हो जाएंगे, ठीक है। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, सेवन नंबर। देखिए सेवन नंबर में पूछा गया है कि निम्नलिखित में तद्भव शब्द है, तो आपको सभी बता आपको बताना है सभी लोगों को कि तद्भव शब्द कौन सा हो जाएगा। अचरज, अंधकार, अंगरक्षक, आशा। तो राइट आंसर हमारा हो जाएगा अचरज, जो कि तद्भव है, ठीक है, अचरज हो जाएगा, ठीक है। अचरज का अगर हम तत्सम लेंगे, अगर तत्सम पूछा जाएगा तो क्या होता है? आश्चर्य, ठीक है, आश्चर्य हमारा इसका तत्सम रूप होता है, जो अचरज दिया हुआ है ये हमारा तद्भव रूप हो जाएगा। अंधकार हमारा तत्सम रूप है, अगर इसका हम तद्भव बनाएंगे तो क्या हो जाएगा? अंधेरा, ठीक है, अंधेरा हो जाएगा अंधकार का तद्भव रूप। अंगरक्षक, अंगरक्षक का अगर तद्भव रूप बनाएंगे तो हमारा हो जाएगा, तद्भव रूप हो जाएगा हमारा अंगरखा, ठीक है, अंगरखा।
अंग रखा हो जाएगा, ठीक है, ये भी ध्यान रखेंगे। आशा का क्या हो जाएगा? तद्भव रूप आशा, आस, ठीक है, ये हमारा आस तद्भव रूप हो जाएगा। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सभी लोग भाई राइट आंसर करते रहिएगा। एट नंबर क्वेश्चन देखिए, एट नंबर में दिया हुआ है कि इनमें से किस शब्द के पर्यायवाची गलत हैं, ठीक है, कौन से गलत है सभी को बताना है। देखिए कमल का होता है जलज, पंकज, सरोज, ये हमारा राइट हो जाएगा। बी नंबर दिया हुआ है कि पुष्प, कुसुम, फूल, सुमन, ये भी राइट है। सरस्वती, गिरा, भारती, वाणी, ये भी राइट है। तो हमारा डी नंबर इसमें राइट आंसर हो जाएगा। अब देखेंगे कहाँ पे इसमें ए, मतलब अशुद्ध या फिर गलत पर्यायवाची दिया हुआ है। देखिए सूर्य का जो होता है, सूर्य का पर्यायवाची इसमें देखिए गलत दिया हुआ है। सूर्य के पर्याय कौन कौन से होते हैं? एक तो भानु होता है, रवि, भास्कर, दिवाकर, दिन, दिवस, याम, वासर, ठीक है, ये सारे के सारे आपके क्या हो जाएंगे? सूर्य के पर्यायवाची, ठीक है, सूर्य के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे, ठीक है। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिएगा। सभी को राइट आंसर करना है, सभी लोग भाई राइट आंसर करते रहिएगा। और जो भी चैनल पे नए हैं वो सभी लोग भाई चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे, ठीक है। देखिए सूर्य का हमारा हो जाएगा भानु, रवि, भास्कर, दिवाकर। और दिन के इसमें देखिए पर्यायवाची ये दिए गए हैं, जो दिवस, याम, वासर है ये हमारे दिन के पर्यायवाची हैं, ठीक है, दिन के पर्यायवाची इसमें दिए गए हैं, ना कि सूर्य के, इसीलिए ये हमारा गलत हो जाएगा। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन नंबर। देखिए नाइन नंबर में क्या है, पुलोमा का पर्यायवाची शब्द पूछा है, सची, उमा, कंज, पंचसर। पुलोमा का पर्यायवाची सभी को बताना है, बताइएगा भाई कि पुलोमा का पर्यायवाची शब्द क्या होता है? सची होता है। क्या होता है? सची होता है। तो ए नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। और इसके अन्य पर्यायवाची कौन कौन से हो जाएंगे? इंद्राणी, इंदा, शताब्दी, ठीक है, इंद्राणी, इंद्रा, शताब्दी, ये हमारे पुलोमा के पर्यायवाची हो जाएंगे। उमा का पर्यायवाची कौन कौन सा होता है? पार्वती, गौरी, शिवा, भवानी, ठीक है, पार्वती, गौरी, शिवा, भवानी, ये हमारे उमा के पर्यायवाची हैं। कंज, कंज के पर्यायवाची हो जाएंगे कमल, कुवलय, राजीव, तामरस, ये हमारे कंज के पर्यायवाची हो जाएंगे। पंचसर के कामदेव, मदन, मनोभव, स्मृत, ठीक है, ये हमारे पंचसर के पर्यायवाची शब्द हो जाएंगे। तो चलेंगे अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, टेन नंबर। देखिए टेन नंबर में दिया हुआ है कि दिए हुए शब्दों में भिन्न अर्थ को व्यक्त करने वाले शब्द को ज्ञात कीजिए। इंद्र, सुरेश, धनादीप, सुरेंद्र, ठीक है। तो टेन नंबर का बताइएगा सभी लोग राइट आंसर कौन सा इसमें भिन्न दिया हुआ है। देखिए जो भिन्न है वो हमारा सी नंबर हो जाएगा, धनादीप, ठीक है, जिसका अर्थ क्या होता है? धन का स्वामी। इसका अर्थ क्या होता है?
धन का स्वामी, धन का स्वामी इसका राइट आंसर होता है, जो कि किसका पर्याय होता है? कुबेर का, ठीक है। जबकि जो इंद्र सुरेश, जो इंद्र सुरेश हैं, तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इलेवन नंबर क्वेश्चन का बताइएगा, पावन शब्द का संधि विच्छेद होगा। पा धन वन, पो धन वन, पौ धन अन, पा धन वन। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? बार बार एग्जाम में पूछने वाला क्वेश्चन है और बिल्कुल इजी क्वेश्चन है, ठीक है। तो सभी लोग जल्दी से इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पौधन अन। अब आप सभी को बताना है कि इसमें संधि कौन सी हो जाएगी। तो संधि कौन सी हो जाएगी? अयादि संधि, ठीक है। कौन सी संधि हो जाएगी? अयादि संधि हो जाएगी। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, ट्वेल्व नंबर। अब ट्वेल्व नंबर में दिया गया है कि नायक का संधि विच्छेद निम्न में से कौन सा है? नए धन अक, नए धन अक, नए धन अक, ने धन अक। तो हमारा ट्वेल्व नंबर का राइट आंसर हमारा बन जाएगा B number, B number right answer हो जाएगा। और संधि कौन सी हो जाएगी इसमें? अयादि संधि इसमें हो जाएगी, ठीक है। कौन सी संधि? अयादि संधि हो जाएगी। और इसका विच्छेद क्या होगा? नए धन अक हमारा राइट आंसर बन जाएगा। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, थर्टीन नंबर। अब देखिए थर्टीन नंबर में दिया हुआ है महात्मा शब्द में कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है या फिर अव्ययी भाव समास है, कर्मधारय समास है, बहुव्रीहि समास है। तो जो महात्मा शब्द है इसमें देखिए आपका हो जाएगा कर्मधारय समास हो जाएगा, ठीक है। जब इसका विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा? महान है जिसकी आत्मा। क्या हो जाएगा? महात्मा का विग्रह करने पर महान है जिसकी आत्मा, ठीक है। तो ये हमारा इसका विग्रह करने पर हो जाएगा और सी नंबर हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। और ये भी ध्यान रहे कि महात्मा में बहु बहुव्रीहि समास भी होता है, ठीक है। महात्मा में बहुव्रीहि भी समास होता है, ठीक है। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, फोर्टीन नंबर। देखिए फोर्टीन नंबर में दिया गया है कि नील गाय में कौन सा समास है? द्वंद्व समास, कर्मधारय समास, द्विगु समास, तत्पुरुष समास। तो नील गाय में बताइएगा जल्दी से सभी लोग कि समास कौन सा है नील गाय में, ठीक है। सभी को बताना है कि नील गाय में कौन सा समास है। इससे पहले भाई सभी लोग जो भी अभी चैनल पे नए हैं वो सभी लोग चैनल को अवश्य सब्सक्राइब कर लेंगे, लाइक कर देंगे और ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर करेंगे, ठीक है। तो बी नंबर हमारा इसमें राइट आंसर हो जाएगा कर्मधारय समास, ठीक है।
कर्मधारय समास। अगर इसका विग्रह करेंगे तो क्या हो जाएगा? नीली है जो गाय, ठीक है, इसका विग्रह करने पर नीली है जो गाय। तो चलेंगे आगे फिफ्टीन नंबर क्वेश्चन। देखिए फिफ्टीन नंबर में पूछा गया है कि इंद्रियों को जीतने वाले के लिए एक शब्द दूरदर्शी या दत्तचित, कुशाग्र बुद्धि, जितेंद्रिय। तो हमारा फिफ्टीन का राइट आंसर क्या बन जाएगा? जितेंद्रिय। इंद्रियों को जीतने वाले के लिए जितेंद्रिय, तो डी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब जो दूरदर्शी दिया है इसके लिए वाक्य बन जाएगा जो आगे की सोचता हो उसको क्या बोलते हैं? दूरदर्शी बोलते हैं। दत्त चित्त के लिए वाक्य बनेगा किसी काम को पूर्ण लगन से करना, उसको क्या कहेंगे? दत्त चित्त कहेंगे। कुशाग्र बुद्धि, ठीक है, कुशाग्र बुद्धि के लिए हमारा वाक्य बन जाएगा जिसकी बुद्धि कुश के नोक के समान तीखी हो उसको क्या कहेंगे? कुशाग्र बुद्धि कहेंगे, ठीक है। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन देखते हैं। सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन सभी लोगों को राइट आंसर करते रहना है। देखिए सिक्सटीन में दिया हुआ है कि जो कम जानता हो के लिए एक शब्द निम्न में से कौन सा है, तो हमारा राइट आंसर इसमें कौन सा बन जाएगा? अल्पज्ञ, कमजा, कृतज्ञ, क्रंदक। तो इसका राइट आंसर सिक्सटीन का हो जाएगा अल्पज्ञ, ठीक है, क्या हो जाएगा? अल्पज्ञ हमारा राइट आंसर बन जाएगा। अब जो कृतज्ञ इसमें दिया हुआ है उसके लिए वाक्य हो जाएगा किए हुए उपकार को मानने वाला कहलाता है कृतज्ञ, ठीक है। कि और ये कृधन्य जो दिया हुआ है डी नंबर आपका, इसके लिए वाक्य बन जाएगा किए हुए उपकार को भूल जाने वाले को क्या कहते हैं? कृधन्य कहते हैं। तो हमारा डी नंबर इसमें बन जाएगा किए हुए उपकार को भूल जाने वाला कृधन्य कहलाता है। सिक्सटीन का ए नंबर राइट हो जाएगा। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, सेवनटीन नंबर। अब देखिए सेवनटीन नंबर में पूछा गया है कि नीचे लोकोक्तियां और उनके अर्थ दिए गए हैं, इनमें गलत अर्थ वाली लोकोक्ति का चयन कीजिए। देखिए आगे नाथ न पीछे पगाहा, मतलब बंधनहीन, ठीक है, बंधनहीन। तीन तेरह होना, संगठित होना। तो इसमें देखिए संगठित नहीं होना होता, इसमें क्या होता है? असंगठित होना, ठीक है, असंगठित होना। तो बी नंबर हमारा राइट आंसर ही बन जाएगा। बाकी सारे हमारे शुद्ध हैं। सी नंबर में दिया हुआ है कि एक टकसाल के टले हैं सब एक जैसे, ठीक है। डी नंबर में आंख के अंधे गांठ के पूरे, अभी हम नेक्स्ट क्लास में कराए थे कि मूर्ख लेकिन धनवान, तो ये हमारा इसमें बी नंबर राइट आंसर बन जाएगा। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, एटीन नंबर। देखिए एटीन नंबर में पूछा गया है कि अपनी करनी पार उतरनी का क्या अर्थ होगा। तो सभी को बताना है कि इसका अर्थ बताइएगा कि अपनी करनी पार उतरनी।
मतलब खुद खुद अपना किया काम ही फलदायक होता है। तो यही हमारा इसमें राइट आंसर बन जाएगा, ठीक है। बी नंबर बुरे कार्य करना, सी किसी के साथ अच्छा व्यवहार न करना, डी साधुता दिखाना। देखिए ए नंबर हमारा इसमें बिल्कुल ही राइट आंसर है, तो ए नंबर हमारा राइट आंसर बन जाएगा। चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, 19 नंबर। देखिए 19 नंबर में पूछा गया है कि दिए गए प्रश्न के दिए गए वाक्यों में से कुछ में त्रुटियां हैं और कुछ ठीक है। वाक्य के जिस भाग में त्रुटियां हों उसके अनुरूप अक्षर ए बी सी को चुने। यदि वाक्य में कोई त्रुटि ना हो तो डी को चुनेंगे, ठीक है। तो आप सभी को बताना है कि कौन से ऑप्शन में इसमें त्रुटि दी गई है, ठीक है। देशभक्त बड़ी बड़ी यातनाओं को सहते हैं और डी में दिया गया है कि कोई त्रुटि नहीं। तो हमारा राइट आंसर देखिए इसमें हो जाएगा बी नंबर। जो बड़ी बड़ी यातनाओं इसमें लिखा हुआ है तो क्या हो जाएगा, यातनाओं के स्थान पर क्या हो जाएगा, यातनाओं जो बड़ी बड़ी यातनाओं है इसके स्थान पे हो जाएगा कठोर यातनाओं, ठीक है। बड़ी बड़ी को हटाकर हो जाएगा कठोर यातनाओं, ठीक है। तब जाके हमारा ये बी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। और शुद्ध वाक्य क्या बन जाएगा हमारा, देशभक्त कठोर यातनाओं को सहते हैं, ठीक है। बी नंबर राइट आंसर बन जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, ट्वेंटी नंबर। देखिए ट्वेंटी नंबर में दिया गया है कि दिए गए प्रश्न के दिए गए वाक्यों में से कुछ में त्रुटियां हैं और कुछ ठीक है। वाक्य के जिस भाग में त्रुटियां हों उसके अनुरूप ए बी सी को चुने। यदि वाक्य में कोई त्रुटि ना हो तो डी को चुनेंगे, ठीक है। तो ई नंबर में देखिए दिया गया है कि शरणागत में आए व्यक्ति की रक्षा करनी चाहिए, डी नंबर कोई त्रुटि नहीं। तो सभी को बताना है कि इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा। देखिए जो इसका राइट आंसर हो जाएगा शरणागत में आए, ठीक है, शरणागत में आए तो शरणागत नहीं शरण में आए, ठीक है, क्या हो जाएगा, शरण में आए। तो ए नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा, बन जाएगा शरण में आए व्यक्ति की रक्षा करनी चाहिए। तो ये हमारा राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए next question twenty five, twenty one number question. देखिए इसमें फाइव क्वेश्चन आपको मिलेंगे गद्यांश से संबंधित क्वेश्चन, जो कि आपको आंसर देना है, ठीक है। चलिए गद्यांश को पढ़ते हैं और आंसरों क्वेश्चनों का जवाब देंगे सभी लोग। देखिए नीचे दिए गए गद्यांश को पढ़े और निम्नलिखित प्रश्नों का उत्तर दें। समय का आदर करना ही उसका सदुपयोग करना है। जो व्यक्ति समय की सही कीमत जान लेता है वही जीवन में सफलता प्राप्त कर पाता है। यह धन से भी अधिक महत्वपूर्ण है। धन खोने पर वापस वापस पाया जा सकता है, परंतु बीता हुआ समय नहीं लौटाया जा सकता है। छात्रों के जीवन में इसका अधिक महत्व है। जो छात्र इस उम्र में समय की कद्र करना सीख जाते हैं, वे भविष्य में तरक्की की ऊंचाइयों को छू लेते हैं। चाणक्य, गांधी जी, अशोक आदि ने समय का सदुपयोग कर अपने पैरों के निशान छोड़ दिए। जीवन का प्रत्येक क्षण भविष्य का निर्माता है। जो लोग इसके महत्व को नहीं समझ पाते, वे केवल हाथ मलते रह जाते हैं। हम चाहे विश्राम कर ले, परंतु समय कभी विश्राम नहीं करता है, ठीक है। अतः छात्रों को समय की कीमत पहचान कर इसका सार्थक उपयोग करना चाहिए। बहुत ही अच्छा, बहुत ही अच्छा गद्यांश है अपने जीवन से रिलेटेड। तो चलिए 21 का राइट आंसर करेंगे। 21 का राइट आंसर करेंगे। सभी लोगों को राइट आंसर करना है। देखिए 21 में दिया गया है कि ए नंबर उसको संभाल कर रखना, बी नंबर में दिया है उसे व्यर्थ ना करना। तो हमारा बी नंबर इसका राइट आंसर हो जाएगा, उसे व्यर्थ ना करना। समय का सदुपयोग का अर्थ हो जाएगा उसे व्यर्थ ना करना। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। देखिए 22 का राइट आंसर सभी लोगों को करना है। देखिए इसमें दिया गया है कि छात्रों के लिए समय को सदुपयोग अधिक आवश्यक क्यों है। जो इसकी महत्ता समझते हैं वह सफल होते हैं। बी सदुपयोग करने में करने से सदा विफल होते हैं। सी कभी भी सफल नहीं होते हैं। डी सदा पीछे रहते हैं। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा 22 का? देखिए ए नंबर हमारा एकदम ही राइट आंसर हो जाएगा। तो चलेंगे आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, 23 नंबर क्वेश्चन। देखिए 23 में पूछा गया है कि समय धन से अधिक महत्वपूर्ण क्यों है। समय वापस मिल जाएगा पर धन नहीं, बहुत मेहनत से मिलता है। सी नंबर धन वापस मिल जाएगा पर समय नहीं। डी नंबर में दिया हुआ है समय नहीं मिलता। अब आपको बताना है कि इसमें 23 में राइट आंसर हमारा क्या बन जाएगा, धन वापस मिल जाएगा पर समय नहीं वापस आएगा, ठीक है। तो सी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। अब चलेंगे आगे 24 नंबर क्वेश्चन। अब देखिए 24 नंबर में दिया गया है कि निम्न में से कौन सा विकल्प सहजता का पर्यायवाची नहीं है, प्रमाद, सतर्कता, होशियारी, चौकन्नापन। तो हमारा राइट आंसर क्या बन जाएगा, सभी लोग भाई आंसर करिएगा, जल्दी से सभी लोग आंसर करेंगे। जो भी मित्र हमारे चैनल पे नए हैं वो सभी लोग भाई चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे सभी लोग, और क्लास को लाइक करेंगे, ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर भी करेंगे, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा 24 नंबर का ए नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा, प्रमाद, ठीक है, प्रमाद हमारा इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलेंगे लास्ट क्वेश्चन देखते हैं 25 नंबर में क्या पूछा गया है। देखिए इस अनुच्छेद का सबसे उपयुक्त शीर्षक बताएं, जीवन और समय, छात्र जीवन और समय, छात्र जीवन समय का अनुपयोग। तो हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा, छात्र जीवन और समय। तो बी नंबर हमारा राइट आंसर हो जाएगा। देखिए आपके इसमें डेली 25 क्वेश्चन कराए जाते हैं जो कि आपके रोजाना क्लास चलती है। तो सभी लोग जुड़ जाइए हमारे चैनल से, Bright Education Pathshala से, और चैनल को अभी सब्सक्राइब करें, लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा क्लास को शेयर करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you class.